मैं कल शाम को तुम्हारे घर आ सकता हूँ, क्या यह ठीक रहेगा? I can come to your house tomorrow evening, would that be okay? मैंने सुना है कि तुम नए कोर्स में दाखिला ले रहे हो, कैसा चल रहा है? I heard you are enrolling in a new course, how is it going? अगर तुम मुझे कुछ समय दे सको, तो मैं तुम्हें विस्तार से समझा सकता हूँ If you can spare me some time, I can explain it to you in detail हमें इस वीकेंड पर कुछ समय अपने परिवार के साथ बिताना चाहिए, तुम्हारा क्या विचार है? We should spend some time with our family this weekend. What do you think? आज की दोपहर के लिए तुम्हारे मन में कोई खास योजना है? Do you have any special plans for this afternoon? मुझे लगता है कि हमें कुछ समय के लिए break लेना चाहिए और फिर से काम पर ध्यान देना चाहिए I think we should take a break for a while and then focus back on work. I think we should take a break for a while and then focus back on work. अगर तुम चाहो तो हमें शाम को एक फिल्म देख सकते हैं If you want, we can watch a movie this evening. हमें अपने अगली यात्रा की योजना बनानी चाहिए ताकि सब कुछ वैवस्तित हो सके We should plan our next trip so that everything is organized. मुझे उमीद है कि तुम इस मुद्दे को जल्द ही हल कर दोगी क्यूंकि यह बहुत महत्तोपून है. अगर तुम्हारे पास समय हो तो कृप्या मुझे फोन करके बताना. क्या तुम मुझे यह बता सकते हो कि इस काम को पूरा करने में कितना समय लगेगा? मुझे समझ में नहीं आया कि तुमने यह कदम क्यूं उठाया? जब मैं वहाँ पहुचा वे जाने वाले थे. उसके बारे में बात मत करो. उसके बारे में बात मत करो. मेरे सामने अगर मगर मत किया करो. वो मेरे खिलाफ उसे भड़का रहा है. तुम इसे बिगार दोगे जैसा है वैसा छोड़ दू. यू विल स्पोईल इट, लीव इट अस इट इस. मुँ ढग कर खांसी करो. गवर यूर माउथ वेन यू कव. जितनी भूख हो उतना ही खाना. इट एस पर यूर एपेटाइट. इट एस पर यूर एपेटाइट. सड़क पर मरम्मच चल रही है. The road is under repairing. सड़क पर मरम्मच चल रही है. The road is under repairing. ट्रेन किस समय छूटती है? When does the train leave? ट्रेन किस समय छूटती है? When does the train leave? यह मेरे बस की बात नहीं है. It is beyond my capacity. यह मेरे बस की बात नहीं है. It is beyond my capacity. आजकल स्वार्थ का जमाना है. Selfishness is common these days. इतने सारे पैसे तुम्हारे पास कैसे हैं? How do you have this much money? उसने मुझे साफ मना कर दिया. He gave me a flat refusal. उसने मुझे साफ मना कर दिया. He gave me a flat refusal. चात्र इस पर अच्छे अंक लाने के लिए काफी महनत कर रहे हैं. Students are really working hard to get good marks this time. Students are really working hard to get good marks this time. Mobile तक्ये की नीचे है. The mobile is beneath the pillow. Mobile तक्ये की नीचे है. The mobile is beneath the pillow. वो मेरे पीछे-पीछे फिर रहा है. He is running after me. वो मेरे पीछे-पीछे फिर रहा है. He is running after me. मैं आप पर अपनी इक्छा नहीं थोप सकता. I can't impose my will on you. कहने और करने में बहुत अंतर होता है. There is a big difference in saying and doing. मैं इसका आदी नहीं होना चाहता. I don't want to be addicted to it. मैं तुम्हारे बारे में हर एक बात जानता हूँ. I know every ins and outs about you. वो आजकल पैसे कमाने के धुन में रहता है. He is obsessed with earning money nowadays. उसकी पोल खुल गई. He is exposed. उसकी पोल खुल गई. He is exposed. जो तुमने मेरे कंजूस होने के बारे में कहा था, उस बात को वापस लो. Take back what you said about me. Being steamy. तुम्हे जो खांसी हो गई है. You have got cuff. तुम्हे तो खांसी हो गई है. You have got cuff. इस गाड़ी का पिछले दस साल से इस्तेमाल हो रहा है. This car has been used for the past 10 years. तुम्हे दिन रात उन्नती करो यही मेरी दुआ है. I wish may God succeed you by lips and bounds. I wish may God succeed you by lips and bounds. मेरी शिर्ट सिक्ड़ी हुई है. My shirt is crumpled. मेरी शिर्ट सिक्ड़ी हुई है. My shirt is crumpled. यहां से एक घंटे का रास्ता है. It's an hour driving from here. मुझे इस मामले में मत घंसी तू. Do not drag me into this matter. वो मेरी मुभोली बहन है. She is my swan sister. चिर्णे की कोई जरूरत नहीं. There is no need to get cheesed off. उसने मेरी बातों को जुटलाने की कोशिश की. He tried to belie my words. राज तुम्हारे फोन में जहांक रहा है. राज is snopping around your phone. राज तुम्हारे फोन में जहांक रहा है. तुम बहुत जिद्धी हो गए हो. You have become very obstinate. You have become very obstinate. वह आजकल बड़ी मौज में है. He is making thriving these days. मेरे सामने अकड मत दिखाओ. Don't show ears in front of me. Don't show ears in front of me. मैं बाजार जाने ही वाला था. इतने में तुम आ गए. I was about to go to market. Meantime you came. भले आदमी जल्दी ही इश्वर को प्यारे हो जाते हैं. Whom God loves, die young. Whom God loves, die young. उसने मैच में बहुत जवरजस्ट परफॉर्मेंस दी. He had an incredible performance in the match. तुम उससे बात करने में शर्माते क्यों हूँ? Why do you fight shy of talking to her? इस लकडी को छोटा कर दो. Shorten this stick. इस लकडी को छोटा कर दो. Shorten this stick. तुम्हारे पीछे कौन है? Who is there behind you? तुम्हारे पीछे कौन है? Who is there behind you? यह मेरा पसंदीदा विशय है. This is my favorite subject. यह मेरा पसंदीदा विशय है. This is my favorite subject. मैं तुम्हारे सामने खडा था. I was standing in front of you. I was standing in front of you. वो किसी भी बात को लंबा करके बताता है. He elongates his stocks. He elongates his stocks. उसने सारी जमीन अपने अधिकार में ले ली. यह तो बस थोड़ी सी खरोच है. This is just a small scratch. This is just a small scratch. माफ किजिएगा लेकिन मैं आपकी मदद नहीं कर सकता. I am afraid I can't help you. I am afraid I can't help you. टाल मटोल मत करो. Don't put it off. टाल मटोल मत करो. Don't put it off. वो तुमसे मिलकर खुश हो जाएगी. She will be happy to see you. She will be happy to see you. शायद वो रास्ता भूल गया हो. He might be lost. शायद वह रास्ता भूल गया हो. He might be lost. मैं तुम्हे थपण मार दूंगी. I will slap you. मैं तुम्हे थपण मार दूंगी. I will slap you. बोलने से पहले सोचा करो. Think before you speak. अंदाजा लगाना मुश्किल है. It's hard to guess. अंदाजा लगाना मुश्किल है. It's hard to guess. उसका लक्षे गरीबी को जड़ से उखाड फेकना है. His ambition is to eradicate poverty. मुझे आजकल पैसे की दिक्कत है. आपके जबर्जस सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद. जब आप बाहर निकलते हैं तब आपको दुन्यादारी का पता लगता है. यह तो रोज की बात है. हमारे बीच में अनबन थी. हमारे बीच में अनबन थी. कैसे आना हुआ? मैंने उसका साथ दिया. मैंने उसका साथ दिया. उसकी एक आँख खराब है. उसकी एक आँख खराब है. वन ओफ इस आइस is not working. मैंने तुम्हारी सिफारिश कर दी है. मैंने तुम्हारी सिफारिश कर दी है. कमजोर कभी माफ नहीं कर सकते हैं. छमा ताकतवर वैक्ति की विशेस्ता है. दवीक कैन नेवर फॉर्गिव. काम के बाद तुम क्या करने की सोच रही हूँ? मैं रोज दोडने जाता हूँ जिसकी वज़ा से मुझ में अच्छा स्टामिना है. आई गो फॉर रुनिंग एवरी डेये. आज रिजल्ट, आई हैव गूड स्टामिना. बदले की भावना विश्यो को अंधा बना सकती है. आई फॉर आई only ends up making the whole world blind. मैं अपनी अपॉइंट्मेंट रद करना चाहता हूँ. मैं अपनी अपॉइंट्मेंट रद करना चाहता हूँ. क्या आप मुझे स्थाने व्यान जनों के बारे में बता सकते हैं? मैं बस यहां से गुजर रहा हूँ. मैं बस यहां से गुजर रहा हूँ. मैं ने हमेशा खाना बनाना सीखने की इक्षा की है. यहां जाने का साल का सबसे अच्छा समय क्या है? मैंने हाली में एक अद्भुत किताब पढ़ी है. इस इस्थान के पीछे की कहानी क्या है? क्या आप फोटोग्राफी के लिए एक शांदार स्थान सुझा सकते हैं? मैंने आज एक नई रेसिपी ट्राइ की. हर बार जब मैं पुराने फोटो एल्बम देखता हूँ, मुझे बहुत सी यादे ताजा हो जाती है. क्या आप एक स्थानी एक कैफे सुझा सकते हैं जहां आरामदायक माहौल हो? एक अच्छी कहानी हमेशा दिल को छू जाती है. मुझे नई भाशाओं को सीखने का बहुत शौक है. I have a great passion for learning new languages. कभी-कभी अकेले समय बिताना बहुत सुकून भरा होता है. Sometimes, spending time alone is very soothing. मैंने हाल ही में एक नई किटाब खत में की है जो बहुत दिल्चस्प थी. I recently finished a new book that was very interesting. I recently finished a new book that was very interesting. संगीत सुनना मेरी मूड को तुरंट बहतर कर देता है. Listening to music instantly improves my mood. नई जगहों पर घुमना मुझे हमेशा रोमांचित करता है. Exploring new places always excites me. Exploring new places always excites me. फिल्में देखने का मेरा यह शौक कभी खत्म नहीं होता. My love for watching movies never ends. पुरानी फिल्में देखकर मुझे अच्छा लगता है. I enjoy watching old movies. पुरानी फिल्में देखकर मुझे अच्छा लगता है. I enjoy watching old movies. मुझे यकीन नहीं है कि यह सही तरीका है या नहीं. I am not sure if this is the right approach. पहर की गती वीडियों के लिए आज का दीन अच्छा है. It's a great day for outdoor activities. आज का मौसम बहुत उदास है. The weather is slow gloomy today. आज का मौसम बहुत उदास है. The weather is so gloomy today. बारिश आखिरकार बंद हो गई है. लेकिन बाहर अभी भी बहुत गीला है. The rain has finally stopped, but it's still very damp outside. मैं बाद में तुम्हें फोन करूंगी विवरन पर चर्चा करने के लिए. I will call you later to discuss the details. मैं आज थोड़ी थकी हुई महसूस कर रही हूं क्या हम बस घर पर आराम कर सकते हैं? I am feeling a bit tired today. Can we just relax at home? I am feeling a bit tired today. Can we just relax at home? बाहर मुसलाधार बारिश हो रही है. It's pouring outside. बाहर मुसलाधार बारिश हो रही है. It's pouring outside. भारी बारिश के बाद सडकों पर पानी भर गया है. The streets are flooded after the heavy rain. अपनी छटरी मत भूलना बारिश होने वाली है. Don't forget your umbrella. It's going to rain. Taxi आने में कितना समय लगेगा? How long will it take for the taxi to arrive? हमें ट्राफिक से बचने के लिए जल्दी निकलना चाहिए. We should leave early to avoid traffic. मैंने उसे करारा जवाब दिया. I gave him a crushing reply. उसने अपने नौकर को आडे हांतो लिया. He took his servant to task. मेरी बहन ने चार पुरुसकार जीते. My sister won four prizes. मेरी बहन ने चार पुरुसकार जीते. My sister won four prizes. उसने मुझे डाटा जरूर पर मेरी गलती नहीं थी. He scolded me, but it was not my fault. He scolded me, but it was not my fault. वा आप पर हावी हो जाएगा. He will overwhelm you. वा आप पर हावी हो जाएगा. He will overwhelm you. मुझे दुकान पर जाना है. I need to go to the store. पिछले साल मैं साइकिल पर स्कूल आता था. क्या आप ने उसे पार्टी में नहीं बुलाया है? Haven't you called her to the party? मैंने उसके मुझ पर थपड मारा. I gave him a slap on the face. मैंने उसे मुझ पर थपड मारा. I gave him a slap on the face. यह खबर जंगल में लगी आख की तरह फैल गई. This news spread like wildfire. This news spread like wildfire. वह पेंटिंग में बहुत प्रतीभाशाली है. She is very talented in painting. She is very talented in painting. वह अपने बात पर आड़ा रहा. He is stuck to his word. वह अपने बात पर आड़ा रहा. He is stuck to his word. Gardener पौधों को पानी दे रहा था. The gardener was watering the plants. The gardener was watering the plants. हमें traffic से बचने के लिए जल्दी निकलना चाहिए. We should leave early to avoid traffic. We should leave early to avoid traffic. क्या आप मेरी इस काम में मदद कर सकते हैं? Can you help me with this task? निलामी में उसने मुझसे बढ़कर बोली लगाई. He outbid me at the auction. मैंने आज अपना लँच लाना भूल गया. I forgot to bring my lunch today. मैं आज अपना लँच लाना भूल गया. I forgot to bring my lunch today. मुझे कुछ आराम की जरूरत है. I need to get some rest. मुझे आसाइनमेंट के बारे में एक सावाल है. I have a question about the assignment. I have a question about the assignment. फिल्म कितने बजे शुरू होती है? What time does the movie start? फिल्म कितने बजे शुरू होती है? What time does the movie start? मैं वीकेंड का बेसबरी से इंतिसार कर रहा हूँ. मैं कई महीनों से आपको ढूंड रहा था. मैंने उससे इस मुद्दे पर बात की. क्या आपने हाल ही में कोई अच्छी फिल्म देखी है? Have you seen any good movie recently? उसके सारे सपने मिट्टी में गए. उसके सारे सपने मिट्टी में गए. उसे आपकी बात चुप गई. Your remarks cut him to the quick. उन्होंने बादार में अपनी प्रतिस्था को दी है. He has lost his reputation in the market. He has lost his reputation in the market. उसका भाई पिछले साल फेल हो गया. His brother failed last year. उसने मेरे साथ भोजन नहीं किया. He did not dine with me. उसने मेरे साथ भोजन नहीं किया हमने इसके लिए बहुत महनत की है उनके साथ बुरा बरताओ किया गया ये काम हो जाना चाहिए था इस वर्क शुड़ है बिन दन फिर से ऐसी शरारत मत करना आपको यह घर कैसा लगा? आपको यह घर कैसा लगा? आपको यह घर कैसा लगा? बहुत हाँ बहुत हाँ झाल झाल